भारत का एसास भी और विकास का विश्वास भी है कोरोना ने दुनिया में जो प्रभाव पैदा किया उसने पूरी मानुव जाती को हिला कर रख दिया है इन परिस्तितियों के बीच आज का बजट भारत के आत्मभिश्वास को उजागर करने वाला है और साथ ही दुनिया में एक नया आत्मभिश्वास भरने वाला है आज के बजट में आत्मन निर्भरता का विजन भी है और हर नागरिक, हर वर्ग का समावेश भी है हम इस बजेट में जिन सिध्धांतों को लेकर चले हैं वो हैं ग्रोथ के लिए नए अवसरों, नई संभावनाओं का विस्तार करना युवाओं के लिए नए अवसरों का निर्मान करना मानव समसाधन को एक नया आयाम देना इन्फास्ट्रक्चर निर्मान के लिए नए ने छेत्रों को विख्षित करना आधुनिक ताकी तरफ आगे बरना, नए सुधार लाना साथियों, नियमों और प्रक्रियाओं का सरल बना कर आम लोगों के जीवन में इज अब लिविंग को बढ़ाने पर इस बजेट में जोर दिया गया है ये बजेट, इंडिविजियल्स, इन्वेस्टर्स, इंडिस्ट्री और साथ ही इन्फास्रेक्टर सेक्टर में बहुत सकारात्मक बढ़ाव लाएगा मैं इसके लिए देश की वित्तमत्री निर्बला जी को और उनके साथी मंत्री अनुराग जी और उनकी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों ऐसे बजेट देखने को कमी मिलते हैं जिसमें शुरू के एक दो घंटों में ही इतने सकारात्मक रिस्पाउंस आएगा करोना के चलते कई एक्सपर्स ये मानकर चल रहे थे सरकार आम नागरिकों पर बोज बढ़ाएगी लेकिन फिस्कल सस्टेनेबिलिटी के प्रती अपने दाईतों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने बजेट साइज बढ़ाने पर जोर दिया हमारी सरकार ने निरंतर प्रयास किया है कि बजेट ट्रांस्परेंट होना चाहिए मुझे खुशी है कि आज अनेक विद्वानों ने इस बजेट की ट्रांस्परेंसी की सरहना की है सात्यों भारत कोरोना की लडाई में रियक्टिव होने के स्थान पर हमेशा ही प्रयक्टिव रहा है चाहे वो करोना के काल में कियेगे रिफॉर्म्स हो या फिर आत्म निरभर भारत का संकल पर इसी प्रयक्टिव नेश को बढ़ाते हुए आज के बजेट में भी रियक्टिव का नामों निशान नहीं है साथ ही हम एक्टिव पर स्टेटेस्कों पर भी अटके नहीं है और हमने इस बजेट में भी प्रयक्टिव बजेट दे करके देश के सामने प्रयक्टिव होने का संदेश दिया है यह बजेट उन सेक्टर्स पर विशेश रूप से केंद्रित है जिन से वेल्थ और वेलनेस दोनों ही तेज गती से बढ़ेंगे जान भी जहान भी इसमें MSME और इंफा सेक्टर पर विशेश रूप से जोर दिया गया है इसी तरह यह बजेट जिस तरह से हेल्थ केर पर केंद्रित हैं वो भी अभुद्पुर्व हैं यह बजेट देश के हर खेत्र में विकास यानि और राउंड डेवलोप्मेंट की बात करता रहते हैं खास तोर पर मुझे खुशी है कि इस बजेट में दक्षिन के हमारे राज्य पुर्वोत्तर के हमारे राज्य और नुत्तर में ले लदाग जैसे क्षित्रों में विकास पर विशेश ध्यान दिया है यह बजेट भारत के कोस्टल स्टेट्स जैसे तमिल नाडु केरल पस्टे मंगाल एस इनको एक बिजनेस पावर हाउस बनाने की दिशा में एक बड़ा कदम अठ है नौर्टीस के राज्य जैसे असम के अन एक्स्प्लोर्ड पोटेंशल को टैप करने में बजेट बहुत बड़ी मदद करेगा इस बजेट में जिस तरह से रिसर्ट और इनोवेशन एको सिस्टिम पर बल दी गया गया है जो प्रावधान किये गये हैं उनसे हमारे युवाओं को ताकत मिलेगी भारत उजवल भविश के लिए बहुत ठोस कदम रखेगा साथियों देश के सामान्य मानवी का महिलाओं का जीवन आसान बनाने के लिए उनके स्वास्त, स्वच्चता, पोर्षण, शुद्ध जल और अवसरों की समानता इस पर इस बजेट में विशेश बल दिया गया है बजेट में इंफ्रस्टेक्टर पर खर्चवें अबुत पुर्व बृद्धी के साथ साथ कई व्यवस्तागत सुधार किये गए हैं जिसका बहुत बड़ा फाइदा देश में ग्रोथ और जॉप क्रियेशन रोजगार के लिए बहुत लाब होगा देश में एक्रिकजचर सेक्टर को मझबूती देने के लिए किसानों की आइव बढ़ाने के लिए इस पर बजेट में बहुत जोर दिया गया है कई प्रावधान किये गये हैं अग्रिकल्चर सेक्टर में किसानों को और आसानी से और जादा रन मिल सकेगा देश की मंडियों को यानि APMC को और मजबूत करने के लिए ससक्त करने के लिए Agriculture Infrastructure Fund से मदद का प्रावधान किया गया है यह सब देन नहीं यह दिखाते हैं कि इस बजेट के दिल में गाव है हमारे किसान है MSME सेक्टर को गती देने के लिए रोजगार के अवसर बढ़ाने के लिए इस बार MSME सेक्टर का बजेट भी पिछले साल की तुलना में दो गुना से जादा कर दिया गया है साथियों यह बजेट आत्म दिर भरता के उस रास्ते को लेकर आगे बढ़ा है जिसमें देश के हर नागरी की प्रगती शामील है यह बजेट इस दशक की शुरुवात की एक मजबूत नीव रखने वाला बजेट है सभी देशवासियों को आत्मन निर्भर भारत के इस महत्यकों बजेट के लिए मैं बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ फिर से एक बार वित्नमंत्री जी और उनकी टीम को बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ धन्यवाद करता हूँ जब मöँचन कक्यों तक है खिंडाद कहे लिकanti क् समय मैं को बहुत बहुत